हो गया प्रूव यहाँ तक, हम आइसोसेलेस ट्रायंगल प्रूव कर दिया। चलिए अब हम आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 24 पे। होप आपको यहाँ तक सब क्लियर है। 24 क्वेश्चन पे हम आ गए हैं। 24 क्वेश्चन क्या कहता है, if alpha beta are zero of polynomial five x square minus six x plus one, find the value of alpha plus beta plus alpha beta. बहुत आसान, अभी हम पीछे कर चुके हैं। यही हमने रेशो में किया, यही हमने इक्वल टू में किया, अब यही हम प्लस में कर रहे हैं। एक जैसे तीन क्वेश्चन सीबीएसई ने इस सेट में दिए हैं। देखो alpha plus beta six upon five और alpha beta one upon five, तो seven upon five is the answer. कुछ भी नहीं था इसमें, तो नहीं था ना। अरे ये देखो कितना इजी क्वेश्चन आया ये, two into one by root three into two into one upon one minus root three by two का होल स्क्वायर। क्या हो गया ये फोर रूट थ्री और ये हो जाएगा one minus three by four, four root three into four upon one, sixteen root three into root three by root three, six root three by three, sixteen root three by three. कितना इजी था ये, कोई मुश्किल नहीं था, बहुत आसान क्वेश्चन। सीबीएसई ने इस बार स्टूडेंट्स के लिए बहुत इजी एग्जाम पेपर बनाया। देखो कितना इजी क्वेश्चन, इसमें तो कुछ भी नहीं करना था। सेक्शन सी पर आ गए हैं 3 मार्क्स के क्वेश्चन। 25 तक कितना स्कोर आपका हुआ ये ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में, और चैनल को लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब करना, एजुकेशन बाय चेतना राठौर, ठीक है। और अपने स्टूडेंट के, अपने फ्रेंड्स के साथ, जो आपके फ्रेंड्स हैं जिन्होंने सेट सी अटैम्प्ट किया है सीबीएसई का 11 मार्च का पेपर 10th बोर्ड का, तो उनके साथ शेयर करना, उनकी भी हेल्प होगी कुछ। चलिए यहाँ पर बहुत इजी था, sine upon cos theta minus cos theta upon sine theta whole divided by sine theta into cos theta. इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, sine square theta minus cos square theta upon ये मल्टीप्लाई हो जाएगा sine square theta into cos square theta. दोनों को अलग अलग लिख लें, साइन अपॉन दिस जाएगा one upon cos secant theta बन जाएगा, cos square theta upon this होगा, कॉस से cos cancel, one by cos secant हो जाएगा। कुछ भी नहीं था इसमें, तो सिर्फ साइन और कॉस में कन्वर्ट करना था, आपका राइट साइड आ जाता, left hand side right hand side के इक्वल प्रूव करना था। चलिए एक और area related to circle, sector को कट कर दिया है, ये एक सर्कल है, ये रेडियस 21, ये भी रेडियस 21, सेक्टर पे एंगल बना है 150 डिग्री का।
हमें निकालना है length of the arc of the sector. सिर्फ इसमें दो चीज़ें निकालनी है। देखो उसमें हमने पहले जो क्वेश्चन किया था उसमें हमने पैरामीटर निकाला था, दूसरे में हमने एंगल निकाला था, अब तीसरे में हमें आर्क भी निकालना है और एरिया भी निकालना है। दोनों formula, theta upon three sixty pi r square, theta upon three sixty two pi r, theta कितना one fifty upon three sixty, दो क्वेश्चन है ना, ट्वेंटी टू अपॉन सेवन और रेडियस क्या है twenty one into twenty one, फिर one fifty upon three sixty into two into twenty two upon seven into twenty one. चलो सॉल्व कर दो, जीरो से जीरो कैंसिल, सेवन थ्री ज़ा थ्री, ट्वेल्व ज़ा ट्वेल्व के, अ, नहीं कैंसिल आउट होता, ये सिक्स और ये इलेवन, तो इलेवन ट्वेंटी वन को मल्टीप्लाई कर सकते हैं हम। अब यहाँ पे फिफ्टीन भी अच्छी ये भी है, ये हो गया आपका टू, ये हो गया five, fifty five into twenty one upon two, ये आप सॉल्व करेंगे तो आपका अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी वन फाइव ज़ा fifty five one one five upon two, यानी कि five seven seven five seven seven point fifty centimetre square. और यहाँ पर सॉल्व करते हैं, ज़ीरो कैंसिल, फिफ्टीन के टेबल पे कैंसिल आउट करते हैं, फिफ्टीन, फाइव से कर लेते हैं, थ्री से, थ्री फाइव ज़ा ट्वेल्व ज़ा टू सिक्स ज़ा और ये थ्री इलेवन ज़ा थ्री सेवन ज़ा सेवन ज़ा, ये एक पूरा कैंसिल हो गया, हो गया फिफ्टी फाइव सेंटीमीटर। इसका आंसर सेंटीमीटर में, इसका आंसर सेंटीमीटर स्क्वायर में, कोई मुश्किल नहीं। और ये देखो कितना इजी क्वेश्चन, ये तो मुझे लगता है सबने ये वाला अटैम्प्ट किया होगा। कमेंट बॉक्स में बताना किसने ट्वेंटी एट का ए अटैम्प्ट किया था। मोस्टली स्टूडेंट ने ये किया था। इसमें तो कुछ भी नहीं है, आप लेट एज्यूम कर लेते हो ये पी बाई क्यू फॉर्म में है, पी बाई क्यू आपके को प्राइम है, को प्राइम है इसका मतलब एच सी एफ दोनों का कितना होगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन ही होगा, और Q not equal to zero, ये सबने सपोज किया था। इसका मतलब आप इसका स्क्वायर करते हैं तो थ्री किसके इक्वल आ जाता है, यहाँ से हटा देती हूँ मैं इसको, ये स्क्वायर, और P square equal to three Q square. इसका मतलब P square is a factor of, या P square has a factor three, this imply P also have a factor three, ऐसे लिखा था। This imply P को हम कैसे लिख सकते हैं, थ्री टी पे लिख सकते हैं। और मैं पी स्क्वायर कर लेती हूँ, नाइन टी स्क्वायर कर लेती हूँ, स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड। पर अभी पी स्क्वायर की वैल्यू क्या थी, three Q square, nine T square के इक्वल, थ्री से कैंसिल कर दूँ, Q square equal to three T square. This implies Q square has a factor, क्या फैक्टर हो गया three, this implies Q has a factor three.
अभी हमने कहा कि P और Q को प्राइम है, दोनों में सिर्फ एक ही हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है। अभी P का थ्री भी फैक्टर आ गया, Q का थ्री भी फैक्टर आ गया, तो हम कह सकते हैं ये हमारा कॉन्ट्राडिक्टरी हो गया। इसका मतलब root three P by Q form में नहीं हो सकता, वो कैसा होगा, इरेशनल नंबर होगा। यहाँ तक क्लियर है? बहुत इजी क्वेश्चन थे। जिस भी बच्चे ने बेसिक मैथ्स भी किया हुआ है टेंथ का, वो इस पेपर में एट्टी में से सेवेंटी फाइव मार्क्स उसके कहीं भी नहीं जाएंगे। वो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हम नेक्स्ट उसमें करेंगे क्योंकि इसमें भी कुछ नहीं है, सिर्फ इरेशनल प्रूव करना है, पर मोस्टली स्टूडेंट ने ये किया होगा तो मैंने उनको उसका प्रूफ दे दिया। ठीक है, इस क्वेश्चन को भी हम कर लेंगे, कुछ भी नहीं है। स्क्वायर रूट खोल, यदि स्क्वायर भी खोलते हैं तो two plus three plus two root six आएगा, five plus two root six, और रूट सिक्स उन्होंने पहले ही दे रखा है, इरेशनल है। इरेशनल में कुछ भी मल्टीप्लाई करते हैं इरेशनल होता है, कुछ भी ऐड करते हैं तो इरेशनल होता है। तो ये पूरा का पूरा नंबर क्या हो गया, इरेशनल। कुछ भी प्रूव नहीं करना था, ये तो सब कुछ गिवन ही था। नेक्स्ट, थ्री अनबायस्ड कॉइन, यानी कि हमने कोई बायस नहीं किया है कॉइन को टॉइस करने के, टोस्ट करना है, तो क्या क्या होंगे, तीन है, head head head, head head tail, head tail head, tail head head, यही चार केसेस बनेंगे। सेम टेल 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 में क्या बनेंगे, tail tail head, tail head tail और हेड टेल टेल, ये एट केसेस बनते हैं। उन्होंने कहा एटलीस्ट वन हेड, कहाँ पर one head, at least one head है, यहाँ सब में है, सिर्फ एक ये चीज़ छोड़ दें तो कितना बनता है, seven upon eight cases, one two three four five six seven, seven upon eight. Exactly one tail, exactly one tail किस में है, देखो one two three four five six seven, क्या इसमें, अच्छा चलो ये क्वेश्चन आप सब देखो, exactly one tail, one tail निकलना है तो एग्जैक्टली वन, सिर्फ एक ही आना चाहिए कि या दो भी हो सकते हैं। देखो एग्जैक्टली वन लिखा है तो हम कंसिडर करेंगे one two three, three by eight. Two head two tail, one two three four five six, six by eight. Clear है? ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन। देखो उसने कहा एक पैरेललोग्राम है जिस जो किसके अंदर है, एक पैरेललोग्राम और इसके अंदर एक सर्कल बना है, ठीक है जी, ऐसे। तो ये हो गया ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी, ये हो गया डी। ये पॉइंट पी, ये क्यू, ये आर, ये एस, सबने की हुई है थ्योरम। एक्सटर्नल पॉइंट से दोनों tangent length equal, external point से दो tangent length equal, similarly this and similarly this. हम लिख सकते हैं क्या, A P equal A S, A P equal A S, बी ए पी के साथ हम किसको लिख रहे हैं? चलिए अब यहाँ से एस डी लिख देते हैं, क्योंकि हमें ऐड कर लेंगे ना ए पी में हम बी, चलो लिख दो B P equal B Q. उसके बाद क्या लिख सकते हैं? S D equal D R और D R equal C R. ये external point, tangent equal external.